वहां पर तूट गया है तो वह पार्केट में दवाई लाने कि हमारी पता नहीं मतलब कि हमारे इतनी अच्छी फैमली वह पताने क्या हो जा रहा कभी काजल भीमार कभी हम भी अधर को फ्रेंट देखिया भी हमें त्री लगा लिए खिलाचे था थोड़ भूण ठीक है क्यों दोस्ता भी सुबा का टैम हो रहा है आठ बज रहा है और देख सकते हैं मौसम कितना ही प्यारा हुआ आज का मसम देखके दिले खुछ हो गया अग्दम आज सुबा सही मौसम बहुत प्यारा हुआ है बादल है आसमान में और ठंड़ ठंड़ हावा चल रहा है तो काफी तो अभी कहा है तरू तभी हम दोनों ने ब्रस कर लिया है और एक-एक मिठा करके पानी पी लिया है मानसी बेटा भी सो रही है और इधर काज लाई इधर सब्जी हर बार लगाती है पूरा जंगल घेर लेता है फिर अब देवाली चाठ देशरा तो बहुत ही खुशी होते हैं इस समय है ना और मौसम भी काफी अच्छा होता है घर भी शुहाना लगता है और इस बार दिवाली को तो आपको पता है कि हम अपने नयवाल घर को सजाएंगे और यह देखे यहां पर का हो है फड़ा है को हाँ देख रहा है यह थोड़ा सा फार एक निकला है ना बहुत निकला है तो द तोड़ना ले जाए तो यहां पर रहेंगे नहीं किसी तो यह देख सकते हैं दोस्तों आ गया इसमें तोड़ी लेकिन इसको समझ नहीं आ रहा है यह भी जाएगा थोड़ा-थोड़ा धिर-धिर करको अपने जगा आटोमेटिक बना लेगा क्या मसम आया है पागलपन चाया है तो एक और इसमें आगया है दोस्तों एक तो तोड़ दे थे माल से दो है इसमें एक यहां देखो तीन देखें उस दिन हम लोग अगर जैसे इधर का घास जो घास दर से निकाल रहे थे उस दिन छोड़ नहीं छोड़े होते तो आज यह नहीं मिलता उस दिन मुला खाई थी लाल था लाल था इतना ही बड़ा था लेकिन लाल मेठा था तो चलिए मतलब पौधा यही है गाह में की पौधा काफी अच्छा हो जाता है ना कुछ भी लगाओ चलो कि का को अलू चावल बेठाई है बौइल हो रहा है अलू और इधर को मौसां कामा जा ले रहे रहे हैं पुछ लगाओ और फड़ता है ना तो बहुत सुकुन मिलता है ना हमारे लगाए हुआ ज्यादा फड़ता है सब इतना हमारा हाइड देखिए इतना और प्रुक देखिए यहां तो उचा हो जा रहा थोड़ा सा अभी जब हम उचाई पर खड़े है यह दे उधर और यज़दा डाउन हो तो मेरी से में ज्यादा मिट्टी डावन को दिखेगा ने कि जब मिट्टी डाओं और यह यह जो टेंक है यह नीचे आ जाएगा मिट्ट तो यह पूरा एरिया ओपेन दिखेगा और जब उसमें का टोइलेट चालो हो जागा तो यह वाला टोइलेट हमारा हट जाए रहा से तो और ज्यादा बैटर लुक देगा है ना अब बांडरी हो जाए मिट्टी डल जाए फिर उसके वाह से अपना गेटोट के पीछे पढ़ कुषाइ कुमार के उसमें भी पीएफ जो साधी से पहले कमा रहा तो वहां का पीएफ भी था उसके वहांपे इतने पर वह सब बचाकर रहा ठाठाथ और चार साल हम लोग साथ मैं रहें कमाए कहीं शोगा कामाया था कि जहां पर काजल भी करती थी मेरे साथ हेल्प कराते तो मेरे को पानी पहुंचाना जरूरी था तो मोटर उटर फीट करने में काजल मेरा मदद कराते थी तो सोचिए कितना दोनों मतलब मेरा जौब काजल भी मेरा हेल्फ कराई थी क्योंकि रात में तो कोई लड़का था नहीं हमें और मिल जाता था सुबह तक पानी चला जाना चाहिए तो इतना सा कुछ उधर किये फिर अभी तक जितने मतलब यूट्यूब का अर्नेंग और जितना हम लोग बचा के सेफ करकर रहें सारे चीजे इसमें लगा दिया तो अब इतना जल्दी नहीं हो सकता है मिट्टी डल जाया बांट्री हो इसलिए टाइम लेंग और नया स्टार्ट अप के लिए हम लोग भी उसका भी प्लानिंग कर लें कुछ नया स्टार्ट अप करने के लिए बट देखें कब तक होता है वह इस बार में बता ने सकते वीडियो तो देखें कब तक होता है आप सब को भी एक सर्प्राइस ही मिलने लगा है जाना का जला हम जा रहे हैं है भाई आप भाई आप बढ़ आप और वहां पर तो अब दोस्तों राद को जैसे कि मैंने सब जिवाइन था अंडा एण और आलू का और इस से इंप्रेश हो कि काजल भी बना रही आपना अपना तिखा रहे है तो काजल भी भी बना रही है मेर जैसा सब्जी बना नहीं रही है क्ए हमको को कई देखा ज़िटें रही एं आलू और अंडा का सब्जी क्योंकि रात को भी खायते रात वाला में भी बचाई है तो हलाकि मैं वह खालूँगा और तकि अभी वी सब्जी वैसे ही बना रही है तो दोनों हम पती पत्नी अपने में ही एक दूसरे से सर्थ लगा लगा के सब्जी बनाते हैं कौन अच्छा बनाता है और इसी में हमारा खुसी-खुसी दोनों एक दूसरे का हेल्प हो जाता है दोनों की आना चलिए देखते हैं ट्राइक करका हम इमांदारी से बताएंगे कि इसका सब्जी मरात वाला मेरा वेज़ टुआ था या काजल का क्या बेटा आप मजद नहीं करती हो इधर लिए देखो हाइ बोल दोसते देखो मम मेन डाटा आपको गयो डाटा मताँ रिजन भी तो बताँ क्यों डाटा ममेने बलो-बलो बेटा बोलो ममने क्यों डाटा है था तो आपकियो पर्षान कर रहा थी वे था ये तो है कि सौच बोल रही है मैं जी कहरे बाताएं कोई भात नहीं मम्मा को पर्सान नहीं करते हैं ममा खाना बना रहे लाँ है तो अब यहां जो दूनें लोग खा रहे हैं दाहई में रोट जाल के आते हैं जाविए तब कुछ एक का खतम हो जाता है क्का खत हम ऐसे पीलो जो फदिसह जो जो रहे सिए दाही मेरा फेवरेट हो भी घर का जमाया मतलब काफी दिन बार दाही मिलाया काले मतलब दो जांस आता नो वहीं बोले थे राद में तो सुबह में जमात लें और मौसम जो है अभी वी साफ है पूरा मस्त है एक तम ठंड़ ठंड़ छली मानसी को लेके आते हैं कहां देजा जारने महांदे तो ना मसला उठाए थे ना पुरा नाख पान पन हो गया है स्टधी जैसा देखते माय अगल को फोल्ट करका चा छाष रख गढ अलमारी पर इसको दो कि सुबह में गर्दे सुबह दे चली सुबह पर चली सुबह देश्ट है ले चलिए वही पर साप था दोस्तों साप पर लोग विजा पर लोगा तुरू साप देख लिए अब यहां देखिए एरिया इस एरिया में घोरे तो साप तो आज आहिर से बाते आएगा चलिए मांसुक लेको चलता है बेटा जी तो हम लोगों को छोड़ के रहती है दीदी प्रेंग तो आपको पंज याद नहीं आता है तो आप क्यों नहीं आती हो बताओ प्रैंग ठाव प्रैंग तहो स्कूल से आकर सलोनी के साथ चल साथ वाहीं पे रह गई थी मांसे तब लेकम इत्व लेलन पढ़ने लगी थी ति क्या क्या पढ़ा क्या पढ़ा थे बताओ और लेलन इस तो मेरे कपड़ा बहुत जब गुस्सा निकालते फेक देते उतर अब बेड लगा रही थी चलिए आई जाडू लगाते हैं आंगन में और क्या करें बेटा खेल रही हो ठीक है खेल लुपी बपृी से मागी लेलन ते से मागी से मागी रही है झालते है पपका अब चलिए निव भार पर और क्यान काम सार निपटाली बस खाली बर्तद धोना है चार बज्जा सोची जब खाना बना विट थोड़ा सो बर्तद में धोके बना लाकि सब काम कर देश जा खाना भी थोड़ा साही बनाने सबजी चावल रोती यह जो कि रोती में सुभा में ब अब दुआर देखेंगे और इधर कीजिए ना इधर रहता है थोड़ा है थोड़ा है थाक है के लिए पहते हैं कोवा देखे इधर का गेट खुला अंदर ना कुछ जाए है अपना खेला है ही रखे को टोरिया बजाने वाला ना अब आप अब देखेंगे अब हमें अधर लगा लिया है के शओ और अधर निकालते जारें क्योंकि न ज्यादा बलेक वाला हो जाते तो अच्छा नहीं दिखते और बापी बीटी को देखेंगे देख रहे हैं अब देंदा रहे हैं चली सुना नीचे है यह पर सूए है सा अब शुबह सुबह हो गया देख सकते हैं अभी बारिस रिसी पड़ रहा है मानसी अभी जा रही है बड़े पाप आवाज लगाए तो इसलिए और अभी हम और भया जा गये थे मार्केट में दवाई लाने क्योंकि हमारी पता नहीं मतलब कि हमारे इतनी अच्छी फैमिली है मानसी के लिए क्योंकि तबियत खराब के वैसे कुछ नहीं बन पाया अभी और करीब 8 बच चुका है तो इसलिए मानसी के लिए लादी है ता सिर्फ पूरी मानसी खाएगी तब तक हम हम और काजल मिलके बना लेंगे चाहा हम अकेले ही अकेले बना दी है लाही दवाई पता नहीं दोस्तों क्या हो बना मौसम चेंजिंग विए से जह रहा हो आप सब भी बोल रहे थे कि मौसम चेंजिंग को वैसे ज़ा हो तो क्या हो बेटा क्या चीए आपको चोकलत नहीं खाने चौकलत से दाथ में जान्स हुजाएंगे यह लो आप आलू और रोटी खालो इधर आओ तो नीचे की तरफ चला गया तो फिर हम लोग बालू ओलू गिट्ट्टी भरके उसको बराबर करना है क्योंकि बारिस का कोई ठीकाना नहीं है बर्से का तो लगातार बरिसे और तो ला दिये हैं मालसी के लिए दो चार पूड़ी लाए है सब्सक्राइब फिर हम लोग बनाते हैं दोलों लोग निल्की तुल दिए अब फिर खाएंगे जब मतलत की मैं ठीक हो रहा हूं तो मांसी के तवित थरा मांसी ठीक हो रहे काजल का तवित थरा इसलिए आप लोग देख रहा है कुछ व्लॉग भी अच्छा नहीं आ रहा है औ अब मांसी को चाहिए पटाका और भये भावी भी आया है और काजल अभी थो भी काजल का थोड़ा सब्सक्राइब मतलब के आराम हुआ अब दवाई खिये लाए थे अदे गंटा पहले तो ठीक है और अभी मौसम जो है ना क्या ही प्यारा मौसम हुआ है मतलब ऐसा अभी इतना अच्छा लग रहा है कि मतलब कि मन कर रहा है क्या ही कितना काम कर रहे आज तो आज काम तो ही करना है और और भी कई चीजे हैं जो कि आप लोगों सेर करनी है तो वह सब तो चलता रहेगा बाकि इस वीडियो का भी लाइक कर दीजेगा चैनल पर नहीं तो झाल झाल